Hello friends, welcome back to my channel. अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। तो गाइस, आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही टेस्टी, सुपर सॉफ्ट और बहुत ही आसान तरीके से बनने वाली मिठाई, जो कि बच्चों को तो बहुत ही पसंद आती है, लेकिन बड़ों को भी ये बहुत ही ज़्यादा पसंद आती है। इसे बनाना बहुत ही आसान है, सिर्फ पाँच मिनट लगते हैं इस मिठाई को बनाने में। और आप देख सकते हैं मिठाई दिखने में कितनी टेम्पटिंग है, एकदम देखते ही ना मुंह में पानी आ जाए, बहुत ही लाजवाब मिठाई है। तो गाइस चलिए फटाफट से हम इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। और इस मिठाई को बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिए हुए हैं बिस्किट्स। तो आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर bourbon बिस्किट का यूज़ किया है। आप चाहें तो कोई भी बिस्किट ले सकते हैं, आप चाहें तो ओरियो बिस्किट भी ले सकते हैं, या फिर मार्केट में बहुत सारे बिस्किट जो होते हैं वो अवेलेबल होते हैं, आप चाहें तो कोई भी ले सकते हैं। लेकिन अगर अच्छे ब्रांड का आप बिस्किट यूज़ करेंगे तो आपकी जो मिठाई है वो भी उतनी ही अच्छी बनेगी। तो चार पैकेट मैंने यहाँ पर बिस्किट के लिए हुए हैं। और अब हम क्या करेंगे, अब हम एक बाउल ले लेंगे। यहाँ पर हम जो मिठाई बनाने वाले हैं उसे हम बिना गैस को जलाए और बहुत ही आसान तरीके से बनाने वाले हैं, आप देख सकते हैं। तो इस तरह से हम सारे बिस्किट के जो पैकेट्स हैं उनको खोल कर इस बाउल में डाल देंगे। तो ये देखिए गाइज, हमारे बिस्किट्स में जो चॉकलेट लगी हुई है ना, हम उसे इसी तरह से लगे रहने देंगे। इससे हमारी जो मिठाई है उसका टेस्ट बहुत ही बढ़िया आएगा, बहुत ही लाजवाब आएगा। तो गाइज हमने यहाँ पर एक मिक्सी का जो जार है उसे ले लिया है और इस तरह से सारे बिस्किट्स के टुकड़े करते हुए इसमें डाल देंगे, जिससे कि इसे पीसने में आसानी होगी। तो अब हम क्या करेंगे, इसका फाइन पाउडर बना लेंगे और इसे अच्छे से हम ग्राइंड कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं मैंने इसे अच्छे से ग्राइंड कर लिया है और ये बहुत ही अच्छे से पीस कर तैयार हो चुका है। और इस तरह का हमें पाउडर चाहिए, उस तरह का ही ये बना है। अगर इसमें कोई टुकड़े वगैरह रह जाएं तो आप चाहें तो इसे छान कर दोबारा से भी पीस सकते हैं। तो लेकिन यहाँ पर एकदम परफेक्ट बना है तो मैं इसे ऐसे ही यूज़ करने वाली हूँ। और मैं एक बार आपको दिखा देती हूँ। इस तरह से आप देख सकते हैं इसमें कोई भी बिस्किट का टुकड़ा बाकी नहीं बचा है, सारे अच्छे से पिस गए हैं, बहुत ही अच्छे से ब्लेंड हुए हैं। तो हमारे बिस्किट्स का जो पाउडर है वो तैयार है। तो गाइस चलिए हम इसमें कुछ और भी चीज़ें ऐड करेंगे जिससे हमारी मिठाई बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगी। तो यहाँ पर मैंने कुछ ड्राई फ्रूट्स लिए हुए हैं, इनको मैंने छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है। आप चाहें तो इसे ब्लेंड करके भी डाल सकते हैं या फिर आप चाहें तो इसे हल्का सा क्रश करके भी डाल सकते हैं। ये टुकड़े जब खाते समय मुंह में आते हैं तो बहुत ही ज़्यादा क्रंची और बहुत ही टेस्टी लगते हैं। तो साथ ही हम इसमें ऐड कर देंगे थोड़ा सा मिल्क पाउडर। तो यहाँ पर मैंने one fourth cup milk powder जो है उसे ऐड कर दिया है। और साथ ही हम यहाँ पर ऐड करेंगे इसके टेस्ट को और डबल करने के लिए, दुगना करने के लिए, साथ ही हम इसमें ऐड कर देंगे डेसिकेटेड नारियल, यानी कि नारियल का बुरादा। इससे जो है हमारी मिठाई और भी ज़्यादा टेस्टी हो जाती है, इसका जो टेस्ट है और भी ज़्यादा बढ़ जाता है। तो गाइज़ आप चाहें तो इनमें से कोई भी चीज़ अगर आपके पास नहीं है तो आप उसे स्किप भी कर सकते हैं, उसके बिना भी आप मिठाई बना सकते हैं। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही स्वादिष्ट मिठाई बनती है। तो अब हम इन सारी चीज़ों को डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे इस तरह से चलाते हुए। तो सारी चीज़ें हमारी बहुत ही अच्छे से मिक्स हो चुकी हैं। तो अब हम क्या करेंगे, हम यहाँ पर लेंगे मिल्क यानी कि दूध। तो यहाँ पर मैंने आधी कटोरी के करीब मिल्क लिया हुआ है, ये फ्रीज में रखा हुआ ठंडा दूध है। तो गाइस इस तरह की मिठाई बनाने के लिए हम ऐसे ही दूध का यूज़ करेंगे। आप चाहें तो इसमें ठंडा कच्चा दूध भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर मैंने दूध को अच्छे से
उबाल कर इसको ठंडा होने के लिए रख दिया था फ्रीज में। तो हमारा जो दूध है वो ठंडा हो चुका है। तो इस तरह से हम चम्मच की मदद से इसमें डालते जाएंगे थोड़ा थोड़ा करके और इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे।
एक साथ हमें इसमें ऐड नहीं करना है। अगर एक साथ करेंगे तो हमारा जो डो है वो वो ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएगा तो हमारी जो मिठाई है वो अच्छे से सेट नहीं हो पाएगी। तो इस तरह से हमें एक एक चम्मच करके इसमें ऐड करना है और इसे अच्छे से मिक्स करते जाना है। ज़्यादा हमें बिल्कुल भी ऐड नहीं करना है। सिर्फ चार टेबल स्पून हमारा जो मिल्क है वो इसमें लगा है और आप देख सकते हैं हमारा जो डो है वो अच्छे से इकट्ठा हो चुका है इस तरह से। अभी आप देख रहे होंगे कि मेरे हाथों पे थोड़ा थोड़ा चिपक रहा है, लेकिन अभी जैसे जैसे हम इसे इस तरह से मसल कर करते जाएंगे ये चिकना हो जाएगा और इसमें से थोड़ा सा घी या ऑयल है वो भी रिलीज़ होने लगेगा और अच्छे से हम इसे सेट कर लेंगे। तो गाइज़ इस तरह से हमें इसमें कोई भी घी या तेल डालने की ज़रूरत नहीं है। ये ऑलरेडी बहुत ही ज़्यादा शाइनी हो जाता है। आप देख सकते हैं ये अच्छे से शाइनी हो चुका है और हमारा जो डो है एकदम परफेक्ट बनकर तैयार है मिठाई बनाने के लिए। तो चलिए हम बनाना स्टार्ट करते हैं। तो गाइज़ हम इस तरह से डो का थोड़ा सा पोर्शन लेंगे, जितनी भी बड़े या छोटे आपको मिठाई बनानी है उस हिसाब से हमें लेना है। तो हम इस तरह से इसे लड्डू की शेप दे देंगे और अच्छे से इसे इस तरह से करते जाएंगे तो इसमें और भी अच्छी शाइन आएगी और जो घी या तेल है वो रिलीज़ हो जाएगा। और हथेली के बीच में रखकर अच्छे से इसे हम इस तरह से गोल कर देंगे। तो गाइज़ आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से हमारा जो एक लड्डू है वो बनकर तैयार हो चुका है। बहुत ही सुंदर, बहुत ही प्यारा लग रहा है। और आप चाहें तो इसे पेड़े की शेप भी दे सकते हैं, लड्डू की शेप भी दे सकते हैं, जो भी आपको पसंद हो आप उस शेप में इसे बना सकते हैं। बहुत ही टेस्टी मिठाई बनती है और आप देख सकते हैं ना एकदम माउथ वाटरिंग, बहुत ही टेस्टी लग रही है दिखने में। तो इसे हम रख देते हैं एक प्लेट में और इसी तरह से हम सारी मिठाई को बनाकर तैयार कर लेंगे। तो इस तरह से हम दोबारा से पोर्शन लेंगे डो का और इसे अच्छे से इस तरह से प्रेस करेंगे और हम इसकी जो है वो मिठाई की शेप दे देंगे। तो आप चाहें तो इसे इस तरह से हथेली से दबाकर इसे चपटा करके इस तरह का आप चाहें तो पेड़ा भी बना सकते हैं। आप देख सकते हैं कितना सुंदर लग रहा है ये दिखने में, है ना, एकदम बढ़िया, एकदम मार्केट वाला। इस तरह से आप दबाकर इसको शेप दे सकते हैं, एकदम बढ़िया मार्केट वाला पेड़े जैसा, एकदम मावा के जैसे पेड़े होते हैं ना वैसा। तो जैसे भी आपको अच्छा लगे आप उस तरह से इसे बना सकते हैं। बहुत ही टेस्टी मिठाई बनती है। लेकिन मैं इसके लड्डू बनाने वाली हूँ तो इसे इस तरह से गोल करके दोबारा से हम इसे लड्डू की शेप दे देंगे और ये इस तरह से बन करके तैयार हो जाएगा। गाइस आप देख सकते हैं बहुत ही प्यारा सा हमारा लड्डू बनकर तैयार हो चुका है। तो इसी तरह से हम सारे लड्डुओं को बनाकर तैयार कर लेंगे। तो गाइस आप देख सकते हैं मैंने सारे लड्डुओं को बनाकर तैयार कर लिया है। बहुत ही ज़्यादा यम्मी हमारे जो लड्डू हैं वो बने हैं और इसका कलर माशाअल्लाह बहुत ही सुंदर आया है। इसे ना देखते ही किसी के भी मुँह में पानी आ जाए। तो फ्रेंड्स हम इसे थोड़ा सा डेकोरेट करेंगे। तो मैंने यहाँ पर लिया है चांदी का वर्क होता है ना, वो मैंने इस पे लगा दिया है इस तरीके से। आप चाहें तो अगर आपके पास है तो लगा, और अगर नहीं है तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। और आप चाहें तो इस पर कोई भी ड्राई फ्रूट्स भी इसमें जो है लगा सकते हैं इस तरह से। तो मैंने यहाँ पर थोड़ा सा पिस्ता जो है वो लगा दिया है एकदम मार्केट वाला लुक देने के लिए। आप देख सकते हैं ये माशाअल्लाह बहुत ही ज़्यादा प्यारे हमारे लड्डू लग रहे हैं। लग नहीं रहा कि हमने इसे बिस्किट से बनाया है, एकदम मार्केट वाली हलवाई जैसी मिठाई हमारी बनकर तैयार हो चुकी है। और ये चॉकलेट की मिठाई है, बहुत ही प्यारी लगती है।
कुछ कुछ चॉकलेट वाला टेस्ट इसमें आता है। चॉकलेट ही तो ये है ही तो चॉकलेट वाला टेस्ट तो आएगा ही, बट इसमें साथ ही मावे का टेस्ट भी आता है क्योंकि हमने इसमें मिल्क पाउडर ऐड किया है, कोकोनट का टेस्ट आता है जिससे कि ये खाने में और भी ज़्यादा बढ़िया लगती है। और साथ ही क्रंचीनेस के लिए हमने इसमें कुछ ड्राई फ्रूट्स ऐड जो किए हैं वो भी जब हम खाते हैं, मुँह में आते हैं तो बहुत ही अच्छे लगते हैं। तो गाइस चलिए हम इसे एक बार आपको तोड़ कर दिखा देते हैं। ये देखिए अंदर से ये है ना एकदम सॉफ्ट और सुपर टेस्टी। इसको तोड़ने से ही पता चल रहा है कि ये कितना सॉफ्ट है और ये दिखने में कितना टेस्टी है, वो तो आप देख ही सकते हैं, है ना। और इसमें समय भी बहुत ही कम लगता है, सिर्फ पाँच मिनट आपको लगेंगे इसे बनाने में। लेकिन मैंने इसमें वीडियो में बनाई है तो इसमें थोड़ा सा टाइम जो है वो लगा है, क्योंकि वीडियो में बताने में, दिखाने में और समझाने में थोड़ा टाइम लग जाता है। लेकिन अगर आप इसे घर में ऐसे ही नॉर्मल बनाते हैं तो आप फटाफट से मिक्सी में डालिए बिस्किट्स और उनको पीस कर अच्छे से उसका चूरा बना लीजिए और उसके अंदर आप थोड़ा सा दूध ऐड करें, कुछ चीज़ें जो भी आपके पास अवेलेबल हो वो ऐड करके इसे अच्छे से मिक्स करके और फटाफट से आप पाँच मिनट में इसके लड्डू बनाकर तैयार कर सकते हैं। और हमारे जो बिस्किट्स होते हैं वो काफ़ी मीठे होते हैं, इसमें हमें चीनी ऐड करने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो गाइस फटाफट से आप इस मिठाई को बनाकर कीजिए अपनी फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ एंजॉय और हमें कमेंट करके बताइए कि आपको हमारी ये वीडियो कैसी लगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें जिससे कि मेरी आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक जल्द से जल्द पहुंचे और आप मेरी आने वाली वीडियोस को सबसे पहले देख पाएँ। तो गाइस हमें दीजिए इजाज़त, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, अल्लाह हाफिज़।